अगर आपने ऑनलाइन पैन कार्ड सरेंडर किया था या फिर ऑफलाइन पैन कार्ड को सरेंडर किया था तो कैसे आप पता कर सकते हो कि आपका पैन कार्ड सरेंडर हुआ है या नहीं। आज के वीडियो में हम कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। आपका पैन कार्ड सरेंडर हुआ है या नहीं, इसको चेक करने के लिए आपको सिंपली किसी भी ब्राउज़र में आ जाना है एंड यहाँ पर सर्च बार में सर्च करना है income tax dot G O V dot in. Search करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का वेबसाइट ओपन होके आ जाएगा। अब आपको पता करने के लिए सिंपली एक ऑप्शन दिख रहा होगा वेरीफाई योर पेन, तो यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। अब आपको अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है और फुल नाम डालना है, फिर डेट ऑफ बर्थ डालना है एंड मोबाइल नंबर डालना है। वो पैन कार्ड का नंबर डालेंगे जिसको आपने ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन सरेंडर करने के लिए दिया है। अब यहाँ पे पूरे डिटेल्स को फिल करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। फिर आप आपने जो अभी अभी मोबाइल नंबर डाला है उस पर एक ओ टी पी गया है, उस ओ टी पी को इस वाले बॉक्स में एंटर करना है एंड वैलिडेट वाले बटन पर फिर से क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वैलिडेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऊपर में दिखा दिया जाएगा verify your PAN and no record found for your enter PAN, यानी कि ये पैन कार्ड सरेंडर हो चुका है, यहाँ पे कोई भी रिकॉर्ड नहीं है, इससे जुड़ा हर रिकॉर्ड डिलीट हो चुका है। तो इसका मतलब ये है कि इसका जो पैन कार्ड सरेंडर हुआ है वो हंड्रेड परसेंट सरेंडर हो चुका है। यहाँ पे नो रिकॉर्ड फंड बता रहा है क्योंकि इसका पैन कार्ड सरेंडर हो चुका है। कुछ दिन पहले तक ये एक्टिव बता रहा था, बट आज मैंने चेक किया तो ये नो रिकॉर्ड फंड बता रहा था। इसका मतलब ये है कि ये पैन कार्ड सरेंडर हो चुका है। अगर आपका इनएक्टिव या फिर एक्टिव बताता है तो इसका मतलब है आपका पैन कार्ड अभी तक सरेंडर नहीं हुआ है। तो आप फटाफट से पैन कार्ड को सरेंडर कर लीजिए। अगर आपको देखिए, मैं पहले बता दूं, अब ऑनलाइन पैन कार्ड सरेंडर नहीं होता है, ऑफलाइन पैन कार्ड सरेंडर होता है। अगर एक पर्टिकुलर डेडिकेटेड वीडियो चाहिए कि कैसे पैन कार्ड को ऑफलाइन सरेंडर करना है, डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा, पैसा कितना लगेगा, कहाँ जाना होगा, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हम आपको पूरे डिटे-, डिटेल में डेडिकेटेड एक वीडियो बनाकर आपको प्रोवाइड कर देंगे। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।